नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज उनतीस वर्ष के पुरुष के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका क्वेश्चन इस प्रकार है, वर्तमान समय में अपना खुद का कार्य करते हैं और कुछ हथेली पर इनके मोल बन रहा है जो कि इनके सूर्य फिंगर पर है और बुध फिंगर पर है। तो इस दोनों ही विषयों पर इनको जानना है कि इस दोनों मोल के क्या इफेक्ट और क्या side effect. Basically side effect ही होते हैं, तो क्या होंगे, इसके लिए क्या रेमेडी करें। तो वीडियो काफ़ी खास है, अगर आपके किसी के हाथ पर बुध फिंगर पे मोल हुआ या सन फिंगर पे मोल हुआ तो आज की वीडियो में आपको इसका उपाय मिल जाएगा। और हथेली पर क्या अच्छे खराब अवस्था बन रही है, इस विषय पर पूर्णतः चर्चा कर दीजिए। तो निश्चिंत रहिए, बहुत डिटेल्स में आपकी वीडियो आएगी अभी और वृहद पैमाने पर मैं जानकारी आपको दूंगा। हर एक एस्पेक्ट पर विचार करूंगा, हर एक पहलू पर विचार करूंगा, उसके साइड इफेक्ट इफेक्ट को वीडियो के माध्यम से बताऊंगा। तो वीडियो काफ़ी महत्वपूर्ण। सबसे पहले चीज़ पॉजिटिविटी को दिखाता हूं मैं, और इस हथेली को देख के एक बात दिमाग में ज़रूर से आई कि ऐसे व्यक्ति कुछ ऐसा कर जाते हैं या कुछ ऐसा काम करते हैं या ज़िंदगी पर कुछ ऐसी जुगाड़ लगती है इनके, कह सकते हो आप, कह सकते हैं हम कि ये लोग बहुत पैसा कमाते हैं, बहुत पैसा, और इतना पैसा कि मतलब आप रख नहीं पाओगे। कुछ ऐसी अवस्था इनके हथेली पर ज़रूर से मौजूद है। तो उस विषय पर दिखा बता के आपको चीज़ों को प्रूव भी किया जाएगा अभी ही इसी वक्त। तो चलिए पहले पॉजिटिविटी को देखते हैं, ये बातें मेरे जहन में आई क्यों, और सूर्य पर्वत और जीवन रेखा दोनों पर ही बहुत ही अच्छी अवस्था बनी हुई है, उस चीज़ को भी मैं बखूबी ज़रूर दिखाऊंगा। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं पॉजिटिविटी से, जहां पर चीज़ों को स्पष्ट किया जाएगा। और पहले तो मैं वो दो चीज़ दिखाना चाहता हूं जो देख के मुझे बहुत खुशी हुई, मुझे अंदर से लगा ये है जानदार योग। आइए, स्ट्रांग प्रोग्रेस लाइन आपके जीवन रेखा पर कंप्लीटली कंप्लीटली मतलब ये अद्भुत है। कुछ नॉमिनल से राहु लाइन भी है, उसको भी दिखाया जाएगा, लेकिन एक दो चार राहु लाइन और बिना किसी स्ट्रेंथ के राहु लाइन है, तो इसके रिगार्डिंग कोई भी साइड इफेक्ट आपके ज़िंदगी पर देखने को नहीं मिलते हैं। भाग्य रेखा भी आपकी अच्छी पॉजिटिव सेंस में मैं दिखा रहा हूँ। यहाँ से भी देखो एक भाग्य रेखा ने कवर अप किया है और यहाँ से भी एक भाग्य रेखा का ही ब्रांच है जो आगे भी कवर अप कर रही है। आगे आपकी स्ट्रांग आपकी सूर्य रेखा एक से ज़्यादा ही अमाउंट में है, और सूर्य पर यहाँ पर से एक देख लो तो हल्का सा एक रेक्टेंगल भी ज़रूर से मौजूद आपको दिखेगा।
और स्ट्रांग आपकी बुद्ध रेखा, ये तो बहुत बढ़िया बात है, बहुत बड़ी बात है और बहुत सुंदर आपकी बुद्ध रेखा आपके हाथ पर, तो पैसे तो ज़रूर से कमाओगे आप। एक बुद्ध रेखा यहाँ भी है और देखो इनके हाथ पर कह सकते हैं कि हम दोहरी fateline है, एक fateline यहाँ से शुरू शुरू हुई है, एक fateline यहाँ से शुरू होकर चल रही है। तो इस दोनों ही केस में दोहरी fateline का साथ आपको ज़रूर मिला है आपकी ज़िंदगी पर और आपके हथेली पर वो चीज़ें मौजूद है। यहाँ से भी देखो आगे बढ़ रही है और बृहस्पति पर भी कुछ अच्छे इंडिकेशंस मौजूद हैं आपके हथेली पर। और बाकी मंगल रेखा भी एक्यूरेट है, यहाँ पर से कुछ स्क्वायर भी हैं वो भी दिखाया जाएगा। और भाग्य रेखा ज़िंदगी के लास्ट तक मौजूद है। तो सारे ही केस में व्यक्ति पैसा ना कमाए ये पॉसिबल ही नहीं है। और बाकी आपके बुद्ध पे लाइंस भी हैं जो नॉर्मल नॉर्मल पॉजिटिविटी होती हैं, ये भी एक बहुत पॉजिटिव चीज़ है। और मूलतः सारे प्लैनेट्स में स्ट्रेंथ है, ये भी एक बहुत पॉजिटिव चीज़ आपके हथेली पर मौजूद है। इस सारे ही अवस्था में जो आपके हथेली पर मौजूद है, इस केस में व्यक्ति पैसा ज़रूर से कमाते हैं, इसमें कोई संदेह वाली बात नहीं है। और मंगल पर्वत पे कुछ एक यूनिक इंडिकेशंस मुझे दिखा, इस बीच में तो मुझे एक स्टार दिखा और इसी पे ऊपर एक मुझे स्क्वायर भी दिखा, तो ये दोनों ही खूबसूरत योग हैं। तो हथेली पर बहुत ऐसे योग हैं जिसके एवज में ये कहना एकदम ही अनुचित नहीं है कि ऐसे व्यक्ति पैसा ना कमाए। अब फिर मैं बात करता हूं कि कुछ नेगेटिविटी भी है जो भी जो इनको बहुत ज़्यादा तकलीफ दे सकती है, तो उस नेगेटिविटी के तरफ भी मैं परिचय अभी कराऊंगा और इनको यहीं पर अभी इसी वक्त उपाय ज़रूर दे दूंगा जिसके करने मात आपके ज़िंदगी पर टेंशन्स नहीं रहेंगे। आप अपने सारे नेगेटिविटी को दूर कर पाओगे बस नॉमिनल सा उपाय करके, और उस उपाय को प्रूफ करके दिया जाएगा। तो आइए देखते हैं कौन सी ऐसी उपाय इनके हाथ हथेली के हिसाब से सेट करेगी इनके ज़िंदगी पर। तो सबसे पहले चीज़ मैं आपको दिखाना चाहूँगा इनकी नेगेटिविटी है क्या। पहले तो उस बात का परिचय करना बहुत ज़रूरी है। तो देखो नेगेटिविटी आपकी है, पहले तो आप ये दो नेगेटिविटी जान लो, एक तो आपका मोल आपके सूर्य फिंगर पर, एक आपके बुध फिंगर पर है। अब इस दो मोल का क्या साइड इफेक्ट होता है, एकदम डरने की आवश्यकता नहीं है, एकदम परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। जो चीज़ें मैं आपको बता दूंगा इसके उपरांत ना तो इधर ना तो उधर, मेरी बातें सीधा पॉइंट पर लगती हैं और मैंने इनको फ़ोन पर भी बताया था। तो देखो सूर्य फिंगर का जो आपका मोल है, ये मोल तो है, ये कंफर्मेशन भी हुआ। तो 25 साल की आयु तक अगर आपके सूर्य फिंगर पर किसी भी फैलेंज पर मोल है, किसी भी फैलेंज पर, तो 25 साल की आयु तक आपको ज़्यादा परहेज करने की आवश्यकता होती है। कोई ना कोई किसी ना किसी प्रकार का आपके ऊपर इल्ज़ाम लगता है, मानहानि का दावा लगता है, कुछ ऐसे इल्ज़ामात आपके ऊपर लग जाते हैं जो गलती आपने नहीं की होती है या की भी होती है तो आपको उतना बड़ा सज़ा नहीं मिलना चाहिए जितना बड़ा आप पे लग जाता है इल्ज़ाम है, जितना बड़ा सज़ा आपको मिल जाता है। अब बहुत से लोग बोलेंगे कि जी हाँ मेरे साथ भी ऐसा हुआ लेकिन बहुत बड़ा सज़ा तो मुझे नहीं मिला। तो सज़ा कहने का सेंस वो नहीं हमारा है। 21-22 साल में क्या दिमाग होता है आपको। लेकिन मैं एक चीज़ आपको बता रहा हूँ कि कुछ ऐसे इल्ज़ाम या फिर ऐसे कुछ मानहानि के लफड़े आपके ऊपर ज़रूर लगते हैं जिसके वजह से आप परेशान रहते हो अपने 25वें वर्ष की आयु तक, अगर आपके सूर्य फिंगर पे मोल है और वो मोल ताकतवर है।
यहाँ पर एक और टर्म एंड कंडीशन था कि एक तो मोल होना चाहिए, दूसरा उस मोल में ताकत होना चाहिए। बिना किसी ताकत के कोई भी साइड इफेक्ट, कोई भी नेगेटिव से नेगेटिव चीज़ आपको साइड इफेक्ट नहीं डाल सकता, कोई भी पॉजिटिव से पॉजिटिव चीज़ आपको तरक्की नहीं दिलवा सकता बिना किसी ताकत के, याद रखना। अब ये तो सूर्य फिंगर की बात हो गई और आपकी उम्र भी निकल चुकी है, उनतीस वर्ष की अभी आपकी आयु है। अब आगे चलते हैं आपके बुध फिंगर के मोल के तरफ। तो देखो बुध फिंगर का मोल क्या करता है। हालाँकि ये इनके ना तो माउंट पर है और ना एग्जैक्ट इनके फिंगर पर है, तो ये एक बहुत खुशी की बात है, लेकिन हल्का इंपैक्ट आपके ज़िंदगी पर ज़रूर से डालेगा, निर्णय लेने में परेशानी कर देगा और ये नेगेटिव इंपैक्ट थोड़ा ज़्यादा हैवी अमाउंट में रहेगा क्योंकि आपकी बुध फिंगर छोटी है। इस केस में व्यक्ति को कम से कम थर्टी थ्री ईयर्स तक निर्णय तो सोच समझ के लेने चाहिए, पैसे का लेन देन तो नहीं करना चाहिए क्योंकि आपके बृहस्पति में भी तंग अवस्था है। इस केस में धोखा मिलने के बहुत चांसेस हैं और यहाँ पर से अगर आप इंटर लिंक करोगे सब चीज़ों से तो आपको समझ में आएगा कि देखो क्या एक तो आपके बृहस्पति खराब हुए। इस केस में ये होता है कि व्यक्ति के पारिवारिक समस्याएँ या दोस्त की तरफ से लफड़े होते हैं या अपने कार्य क्षेत्र को बढ़ाने में कोई ना कोई रुकावटें आती हैं। दूसरा, आप डिसीजन मेकर अच्छे नहीं हो और तीसरा, आपके हाथ पर मोल है। तो तीनों ही कंडीशन में ये एक और आखिरी जगह इंडिकेट कर रही है कि आपको तैंतीस वर्ष की आयु तक परेशानी आ सकती है आपके डिसीजन मेकिंग के संदर्भ में। तो मैं यही आपसे गुजारिश करूंगा, ये आपके लिए एक उपाय भी है। तो किसी भी प्रकार का निर्णय लेने से पहले आप दस बार सोचें, हड़बड़ाहट, घबराहट, पैनिकनेस में किसी भी प्रकार का निर्णय नहीं ले, ये आपके लिए एकदम ही अनुचित है। और सेकेंड वन क्या करे, एक आप में एक और प्रॉब्लम डेवलप करेगी कि इंसान अपने आप को ज़्यादा ओवर कॉन्फिडेंस समझेगा कि मैं जो कर रहा हूँ मैं सही ही कर रहा हूँ, मैं बहुत ज्ञानी हूँ, मुझे सब कुछ आता है। ये एक ओवर कॉन्फिडेंस की भी प्रॉब्लम आपके बुध फिंगर पे बनने वाला मोल दर्शाता है। बुध बुद्धि का कारक है, या तो वो आपको बहुत निराशावादी बना देगा या वो आपको इतना कॉन्फिडेंस दे देगा जो आपके लिए बहुत ज़्यादा तकलीफ दे रहेगा। तो ये मैं सेकेंड को ज़्यादा यहाँ पर प्राथमिकता दूंगा क्योंकि आपकी बुध माउंट भी प्रबल है। इस केस में जो सेकेंड वाला मैंने आपको बताया ना, या तो इतना बना देगा आपके अंदर कॉन्फिडेंस कि आप अपने से ज़्यादा सही किसी को समझोगे ही नहीं। तो ये भी एक परेशानी का सबक है, ये भी यहाँ पर से आपको एक सीखने की ज़रूरत है कि हर समय आप सही नहीं हो सकते, इवन कोई भी नहीं हो सकता। ज्ञान आप कितना भी ले लो, आप ज्ञानी नहीं बन सकते। आपको रोज़ नया नया चीज़ सीखने को मिलता है, रोज़ नया नया चीज़ देखने को मिलता है। इंसान की उतनी क्षमता नहीं है कि वो एक बार में सब कुछ अपने अंदर संभाले, ये बहुत मुश्किल है। तो मैं चाहूँगा आपसे कि अगर आपको किसी चीज़ में ओवर कॉन्फिडेंस हो रहा है या आप उसके बारे में बहुत जानते हो तो ऐसा कुछ भी नहीं है, आप थोड़ा और जानने का प्रयास करें और निर्णय को सोच समझ के लिए बात एक ही है।
तो दो मूल साइड इफेक्ट थे और किसी भी प्रकार के मोल से बचने हेतु, किसी भी प्रकार के मोल से बचने हेतु तो एक मैं आपको जनरल उपाय बता देता हूँ, यूनिवर्सल उपाय बता देता हूँ। उस केस में महादेव को जल देना बहुत अच्छा रहेगा किसी भी प्रकार के मोल के साइड इफेक्ट्स के बचने हेतु। ज़्यादा लफड़े करने की आवश्यकता नहीं है, ज़्यादा पैनिक होने की आवश्यकता नहीं है, ज़्यादा उपाय के चक्कर में पड़ने की आवश्यकता नहीं है। जो व्यक्ति आपको उपाय दे रहा है टोने टोटके का, वो खुद अपनी ज़िंदगी पर भी वो उपाय करके फ़ायदा नहीं पा सकता है। समझने का प्रयास करिएगा। जो व्यक्ति आपको टोने टोटके, यज्ञ अनुष्ठान ये सब का उपाय दे रहा है ना, वो खुद भी इस उपाय को करके अपने ज़िंदगी पर फ़ायदा नहीं ला सकता, तो आपके ज़िंदगी पर वो फ़ायदा कैसे लाएगा? और एक क्वेश्चन का आंसर आप खुद करो हमें। बहुत से लोग इसको डिनाई कर सकते हैं क्योंकि बहुत से ऐसे लोग हैं, अंधभक्त हम कह सकते हैं, जो कहीं ना कहीं ट्रस्ट करते हैं, उनको लगता है कि उनकी ज़िंदगी पर सब चीज़ ठीक हो गया उसके उपाय देने से या उसके उपाय करने से। देखिए, एक सिंपल सा बात अपने दिमाग में घुसा लीजिए आप लोग, आप जो खुद से करते हैं ना वो ज़्यादा आपके लिए लाभकारी रहता है। और सेकंड चीज़, मैं थोड़ा रूड हूँ इस मामले में, लेकिन क्या करें, मेरे से गलत नहीं होता। सेकंड चीज़ ये है कि आप अगर खाना खाओगे ना तो आपका ही पेट भरेगा, किसी और का पेट नहीं भरेगा, चाहे आप कितने भी धर्मात्मा क्यों ना हो, याद रखना। तो इस बात को आप समझ लो, तो अपना काम खुद से करो, जो बताता हूँ उसको करो, फ़ायदा नहीं आएगा फिर बोलना। और ये जो आपके अंदर चीज़ें बैठ गई ना कि वो आपके लिए उपाय करेगा, वो आपको देगा, आप उस पर आश्रित रहोगे, तो ना तो इसमें कभी किसी का भला हुआ है, ना कभी किसी का भला होगा। ज़िंदगी भर भटकते रह जाओगे, 45 साल में ये चीज़ें समझ में आएगी, फिर बोलोगे palmistry गलत है। लेकिन आज मैं चीख चीख के बोल रहा हूँ कि ये चीज़ें नहीं होती, ये चीज़ें गलत हैं, इस चीज़ों के चक्कर में मत पड़ो, तो हमारी बातें नहीं सुनोगे, क्योंकि आपको सुनना नहीं है ना, आपकी आंख पर तो पर्दा है, तो पर्दा हटा लीजिए आप। तो खुद से करने के बाद ही आप जीवन में सक्सेस करेंगे, याद रखना। तो ये था इनके कुछ नेगेटिव इम्पैक्ट, और एक और नेगेटिविटी इनके अंदर सी थी। तो ये देखिए यहाँ पर से आपके कुछ इमोशनल नेचर का परिचय करा रही है, बाकी माइंड रेखा पर कुछ दबाव तो है। ये दो लाइन ही है मूलतः, तो इंसान दबाव में ही है और ये कंटिन्यू बेसिस पर आप दबाव में ही हैं, कुछ कुछ बातें आपके दिमाग में चलती रहती है। तो वन एंड ओनली उपाय, सोचो कम, मेडिटेशन करो, मेडिटेशन का सहारा लो और कोशिश करो अपने आप को शांत करने का, शांत रखने का। जिस चीज़ में मन लगता है वो काम करो ना, शांत खुद हो जाओगे आप। तो चलिए जी, इनके दो नेगेटिविटी बेहतर थे इनके हथेली पर, जिस विषय में मैंने चर्चा करी अभी। अब इनके प्रश्न की तरफ चलते हैं। हालांकि इनके प्रश्न है आगे की ज़िंदगी कैसी रहेगी, तो मैं आपको लिखित रूप से भी दे सकता हूँ, आपकी ज़िंदगी बहुत अच्छी रहेगी। बस जो मैंने आपको कहा है करने के लिए उसको आप करते रहो, आप अपने ऊपर कंट्रोल रखो, किसी भी प्रकार का निर्णय लो तो 10 बार सोचो, समझो, फिर करो। ऐसे ही पैनिकनेस में आके या हड़बड़ाहट घबराहट में आके कोई भी किसी भी प्रकार का निर्णय आप अपनी ज़िंदगी के लिए नहीं ले लीजिए, ये आपके लिए ही तकलीफ दे रहेगा। बाकी आपकी कोई विशेष राहु लाइन का कट नहीं है, ये सब नॉमिनल्स हैं, इसको देख के चिंता करने की आवश्यकता नहीं है।
हालाँकि मैं जब जीवन रेखा पे आऊँगा ये इसको इंडिकेट कर दूंगा, कोई रिक्वायर नहीं है, लेकिन फिर भी मेरे तरफ से मैं जरूर कर दूंगा। बाकी आपके कंटिन्यू बेसिस पर प्रगति के योग है, तो ज़िंदगी तो आपकी मस्त मक्खन बीती रही है, हर साल दो साल में प्रगति के योग है, क्या चाहिए आपको। और भाग्य रेखा भी आपकी अच्छी है, यहाँ पर से भी देखो कवर अप तो कर ही गई, यहाँ पर छत्तीस के बाद भी भाग्य रेखा आपकी शानदार ही है और ज़िंदगी के लास्ट तक अच्छी है। यहाँ पर इस बीच में ना थोड़ी सी आपको समस्या आ सकती है, क्योंकि ये भाग्य रेखा की स्ट्रेंथ में थोड़ी रुकावट आई है और यहाँ पर से थोड़ी भाग्य रेखा मोटी है। तो यहाँ पर क्या रुकावट आएगी, मान लो अभी आप दस रुपये कमा रहे हो, उस समय आके आप पाँच रुपये कमाओगे, डिक्रीजमेंट ज़रूर से आएगी आपकी कमाई में, तो वहाँ पर आके फ्रस्ट्रेट नहीं होना है। क्योंकि मैं इसलिए ये बोल रहा हूँ क्योंकि आपकी प्रोग्रेस लाइन है, कमाओगे तो आप लाइफ टाइम कमाते ही रहोगे, अपॉर्चुनिटी आते ही रहेगी, लेकिन यहाँ पर डिक्रीजमेंट आएगी पार्टिकुलरली इस एज में, वो एज अब बस आपका आने वाला है। तो तीस से लेकर चौंतीस वर्ष के ज़िंदगी में आपको कोई ना कोई डिक्रीजमेंट ज़रूर देखने को मिलेगी। तो पैनिक मत होना, परेशान मत होना, क्योंकि आपकी जीवन रेखा पर प्रोग्रेस लाइन बनी हुई है। अपने ऊपर ट्रस्ट रखना, विपरीत परिस्थिति बनेगी लेकिन कामयाबी ज़रूर मिलेगी। चलिए जी, तो ये इनके हथेली का कुछ विचार किया गया हमारे द्वारा। अभी इनके हथेली का मैं जनरल एनालिसिस करूंगा, चीज़ों को स्पष्ट रूप से क्लियर बताऊंगा आपको। तो मूवी अभी शुरू होगी, अभी कहाँ जा रहे हो आप, छोड़ के मत जाओ, बस लगे रहो। मैं अभी आपको दिखाने वाला हूं कि हथेली पर और क्या इनकी अच्छी अवस्था थी, बहुत अच्छी अच्छी अवस्था थी, और ये बहुत आगे भी अपनी ज़िंदगी पर ज़रूर बढ़ेंगे। आइए दिखाते हैं। तो सबसे पहले चीज़ इनके हाथ के शेप की तरफ मैं चलूँगा, इनका शेप कैसा है। तो यहाँ पर से मुझे स्क्वायर शेप का पाम नज़र आ रहा है और चौड़ाई भी है, तो व्यक्ति होते बड़े ज़िद्दी है, ऐसे इंसान बहुत ज़िद्दी किस्म के होते हैं और मूलतः सारे प्लैनेट्स में स्ट्रेंथ है, तो व्यक्ति की राज्यों की प्राप्ति है कितना, सिक्सटी परसेंट जिंदगी बिताने के लिए इनफ है, मोर देन इनफ है। और गुलाबी हथेली धन को अट्रैक्ट तो करते ही करती है। पैसे की मूलतः इन लोगों को दिक्कतें ज़िंदगी पर नहीं आती है, जब से होश संभाला होगा तब से पैसा कमा रहे होंगे आप। अभी चलते हैं आगे इनके थंब की तरफ। तो स्ट्रांग व्यक्तित्व का परिचय करा रहा है आपका थंब, स्ट्रांग व्यक्तित्व का। और यहाँ पर से एक यवा आकृति है, जब भी सपोर्ट की आवश्यकता पड़ेगी आपको ज़रूर से मिल जाएगी। इच्छा शक्ति बहुत अच्छी है और तर्क शक्ति भी आपकी शानदार है। सेकंड वन डिजायर्स के बहुत ही अच्छे योग हैं। तो ऐसे इंसान को बहुत कुछ लाइफ में करना होता है, ये ज़रूर से करते भी हैं, क्योंकि इनकी एक इनर मानसिकता होती है कि ये करे और इस चीज़ को ये करने के लिए कुछ भी जान लगा देते हैं। और थंब आपका काफ़ी स्ट्रांग है, तो स्ट्रांग व्यक्तित्व है, व्यक्तित्व में तो किसी प्रकार की परेशानी नहीं है, ज़बरदस्त थंब आपका है। फिर चलते हैं आगे की तरफ। तो आगे देखिए समझदारी के लूप में यहाँ पर से थोड़ी कमी सी आ रही है, ये बैलेंस्ड बहुत अच्छी नहीं है, या धनुषा काराकृति बहुत अच्छी नहीं बनी हुई है, या सीधी भी बहुत अच्छी नहीं बनी हुई है। इस केस में व्यक्ति को परेशानी आती है निर्णय लेने के प्रति। तो निर्णय को तो सोच समझ के ही आपको लेने की आवश्यकता है, नहीं तो परेशानी आपको ही आएगी, मुझे क्या।
तो निर्णय सोच समझ के आप लीजिए। ये मैंने इसलिए इतना रूड होके बोला क्योंकि हमारी बातें आप ऐसे ही समझोगे, क्योंकि मुझे देखिए पर्सनली आपकी ज़िंदगी से क्या फ़र्क पड़ता है। कोई एक पामिस्ट के पास आप जाओगे या किसी के पास जाओगे, वो आपके लाइफ पे क्या कर लेगा, वो चाह के भी कुछ नहीं कर पाएगा। तो थोड़ा तो रूड होना पड़ता है बहुत जगहों पर। तो ये तो मैं कहूँगा कि मैं इस मामले में थोड़ा स्ट्रिक्ट हूँ कि मैं लोगों को जो उपाय देता हूँ मैं उनसे ये उम्मीद करता हूँ कि आप करो, क्योंकि आज मैं आपका देखूँगा, कल किसी और का देखूँगा। आपके लिए एक मेरे अंदर एक अच्छी फीलिंग्स है, जो फीलिंग्स मैं जाहिर कर रहा हूँ वीडियो के माध्यम से, इतना एलोबरेट कर रहा हूँ, इतना समझाने का प्रयास कर रहा हूँ। अगर मेरा मेहनत को आप सार्थक करेंगे, अगर हमारे मेहनत को आप सार्थक करेंगे तो आप बहुत बड़ा काम करेंगे, मुझे बहुत खुशी होगी। लेकिन अगर आप हमारे मेहनत को सार्थक नहीं करेंगे तो आप कुछ भी नहीं कर पाएंगे और मुझे बहुत दुख होगा। इसलिए मैं चाहूँगा कि आप इसको करो, क्योंकि रोज़ के दिन तो मैं आपको कंसल्ट नहीं, कंसल्टेंसी नहीं दे पाऊँगा और ना ही आप लेना चाहेंगे, क्योंकि एक बार जो बातें होगी बार बार वही बात जान के क्या करोगे। लेकिन कोशिश करना है कि जो मैं आपको समझाऊँ उसको करो। फिर देखिए यहाँ पर से आपकी गैप की अवस्था है, तो इस केस में व्यक्ति खर्चीले प्रवृत्ति के होते हैं, पैसे बहुत ज़्यादा खर्च होते हैं इनसे, ना चाहते हुए भी पैसे खर्च करेंगे, पैसे खर्च करने की एक योग बन जाएगी आपकी ज़िंदगी पर, और ख़ुद भी आप खर्चीले प्रवृत्ति के व्यक्ति हैं, तो खर्च भी नियंत्रण करने की आपको आवश्यकता है। बाकी आपकी खड़ी लाइंस जो आपके थंब ये सॉरी फिंगर्स पर है, ये दर्शाती है आप कितने अच्छे व्यक्ति हैं, लेकिन थोड़े इंट्रोवर्ट के नेचर भी हैं। ऐसे व्यक्ति कम बोलना पसंद करते हैं, सेलेक्टेड फ्रेंड होते हैं। इस केस में व्यक्ति अपनी ज़िंदगी को अलग ही लेवल पर लेके चले जाते हैं। इट मीन्स कि थोड़ा कम बोलते हैं, इंटरेक्ट कम करते हैं लोगों से, जो कि आपके हाथ पर लाइंस बन रही है। आपके दोस्त मित्र ज़रूर होंगे लेकिन सेलेक्टेड रूप में। तो थोड़ा मैं चाहूँगा लोगों से इंटरेक्शन आप करें, ज़रूरी है आपकी मानसिक स्थिति के लिए भी। बाकी आपकी स्ट्रांग लाइंस है जो कि आपको बहुत ही अच्छा बना रही है नेचर वाइज। ऐसे व्यक्ति नेचर वाइज बहुत ही अच्छे होते हैं, इसमें किसी प्रकार का संदेह नहीं है। अभी चलते हैं इनके बृहस्पति फिंगर की तरफ। तो यहाँ पर से देखो दबाव है तो, और नो डाउट सूर्य की फिंगर बड़ी होगी आपकी, तो व्यक्ति हिम्मती है ज़बरदस्त, हिम्मत में किसी प्रकार की कमी नहीं है। यहाँ से टेंड कर रही है तो व्यक्ति में धार्मिक आस्था भी अच्छी सी है, और सन सैटर्न का अटैचमेंट है तो कैलकुलेटिव तरीके से और किसी ना किसी प्रकार के टैलेंट आप में ज़रूर आएगा जिससे आप पैसे अर्न करोगे बहुत ज़्यादा। आपकी बुध फिंगर टिंड कर रही है तो व्यापारिक दृष्टिकोण से आपकी हथेली मुझे अच्छी बताई जा रही है। बाकी बुध फिंगर छोटी है तो व्यक्ति को निर्णय संभल के लेने की आवश्यकता है। पहला फैलेंस सारे को अच्छा है तो इंसान सक्सेसफुल जरूर बनते हैं, लेकिन यहाँ पर से दो केसेस होते हैं। एक होता है व्यक्ति बहुत पैसा कमाता है और एक होता है व्यक्ति कम पैसा कमाता है लेकिन बचाता बहुत है। तो आपके केस में आप बहुत पैसा कमाओगे, बचाओगे नहीं, ये आप कोशिश करो बचाने का, ज़रूरी है आपके लिए, ये इवन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है आपके लिए कि आप बचाने का प्रयास करें। बाकी क्रिएटिविटी आपकी अच्छी है, फिंगर लंबी सीधी है, इस केस में व्यक्ति बहुत क्रिएटिव होते हैं।
अभी इनके प्लैनेट्स की तरफ चलते हैं, वहां पर से स्पष्ट रूप से चीज़ों को क्लियर किया जाएगा। तो बृहस्पति आपकी, मैं यहाँ से तो अच्छा समझूंगा पच्चीसवें साल के बाद, पच्चीसवें से पहले अच्छी खासी धोखाधड़ी आपको मिली है। बृहस्पति में दबाव है तो तीस साल तक इसका इंपैक्ट पड़ता है। पैर खींचने वाले लोगों की कमी नहीं होती आपकी ज़िंदगी पर, तो ट्रस्ट करना है तो लिमिटेड अमाउंट में सोच समझ के करना है, यूं ही ट्रस्ट नहीं कर लेना है। बाकी परोपकार के अच्छे लाइन्स इंसान बहुत अच्छे हैं दिल से, नो डाउट। ये लाइन्स आपको बहुत अच्छा बना देती है, आप बहुत ही बहुत मधुरभाषी और बहुत अच्छे व्यक्ति हैं आप। बाकी यहाँ पर से भी कुछ बृहस्पति के छल्ले ही मैं इसको कहूँगा। तो इस केस में व्यक्ति को धार्मिक आस्था तो रहती ही रहती है, बाकी दूसरे को के लिए कुछ करने के भी एक अलग ही प्रकार की इनके अंदर लालसा रहती है। तो ये एक बहुत ही अच्छी चीज़ है आपके अंदर, इसको आप बनाए रखें। बाकी आपकी ये छल्ले बहुत ही शानदार है और दूसरे यहाँ पर से एक स्क्वायर नुमा आकृति का फॉर्मेशन भी है। इस केस में नो डाउट नो डाउट इस केस में व्यक्ति को अथॉरिटी पोस्ट की प्राप्ति होती है और हो, हो भी क्यों ना, ऐसे इंसान होते बहुत तेज तर्राक है। और बृहस्पति अच्छी है तो कार्य क्षेत्र को जरूर से बढ़ा पाएंगे आप। और फिर देखिए यहाँ पर से आपके कुछ fateline का ब्रांचेस है, ये ये तो आपके बृहस्पति के छल्ले में ही काउंट हो जाएगा ये सारे। ये गुरु वलय के सेंस में मैं जान सकता हूँ। यहाँ पर से एक हल्की सी रिंग ऑफ सोलेमन ज़रूर बन रही है आपके हथेली पर। जुपिटर के छल्ले भी कह सकते हैं जो यहाँ पर से ये आपकी अर्ध सर्किल जो आपके जुपिटर पर मौजूद है। तो व्यक्ति का सिक्स सेंस बहुत अच्छा होता है, इंसान की समझदारी बहुत अच्छी होती है, नो डाउट। और ये fateline का आपके ब्रांच है तो भाग्य का साथ तो लाइफ टाइम आपको मिलना है, भाग्य के लिए ज़्यादा मगजमारी नहीं है। बाकी यहाँ पर से दबाव है तो व्यक्ति बहुत ज़्यादा मेहनती। एक डिस्टर्ब शुक्र वलय था तो थोड़ा आपको मूड स्विंग को प्रॉब्लम को इंडिकेट करता है आपके तीस वर्षों की आयु तक, और प्रारंभिक रिलेशंस में प्रॉब्लम को इंडिकेट करता है, ये बहुत कॉमन है इसके प्रेडिक्शंस। तो ये चीज़ तो हो गई आपकी हथेली पर कुछ अवस्था। बाकी देखो लाइन ऑफ एजुकेशन बहुत अच्छी है तो व्यक्ति बहुत तेज़ तर्राक है दिमाग, इसमें तो कोई डाउट नहीं है, बहुत तेज़ है आप, आप चीज़ों को बहुत ही अच्छे तरीके से समझते हैं। और यहाँ पर से देखो कुछ दो तीन लाइंस भी हैं, तो मतलब किसी भी चीज़ को समझने की जो क्षमता है ना, जो एक आपके अंदर समझने की एक एनर्जी है, वो बहुत शानदार है आपके अंदर, बहुत शानदार। और यहाँ पर से एक ब्रांच खुले हैं तो पैतृक संपत्ति का मध्यम स्तरीय साथ, बाकी एक से ज़्यादा सूर्य रेखा, ये भी एक बहुत खुशी की बात है और बहुत महत्वपूर्ण बात है। बाकी यहाँ पर से भी कुछ ब्रांचेस हैं जो कि कहीं ना कहीं आपके नेम फेम की तरफ इशारा करा रही हैं, जो कि आपको चाहिए। और यहाँ पर से भी देखो मंगल रेखा बहुत अच्छी बनी हुई है, ये बेसिकली आपकी होगी शुक्र वलय के डिस्टर्ब जो है, ये वाली एक लाइन है जो पैतृक संपत्ति का साथ को बता रही है। बाकी स्ट्रांग आपकी सूर्य रेखा, यहाँ से भी एक सूर्य रेखा बनते हुए सी नजर आ रही है, ये देखो कंप्लीटली बन रही है। फिलहाल तो अभी इसमें बनने वाली ही कंडीशन में है, अगर ये बनेगी तो आपको नेम फेम बहुत ज़्यादा बहुत तगड़े अमाउंट कर देगी आपकी ज़िंदगी पर। तो सूर्य पे अच्छे कंडीशन है, इंसान कहीं ना कहीं पैसा ज़रूर कमा लेते हैं, नेम फेम ज़रूर से कमा लेते हैं। सूर्य बढ़िया होने की वजह से आप बहुत अच्छे व्यक्ति हो और नेम फेम के लिए हमेशा ही कार्य करते हो। बुध पे खड़ी लाइंस होने की वजह से इंसान बहुत इंटेलिजेंट है, बिजनेस प्रॉस्पेक्टस से आपकी हथेली बहुत शानदार है। अगर आप व्यापार में इन्वेस्ट करोगे धन कमाई के बहुत ही शानदार योग है। बाकी स्ट्रांग सन मरकरी बुद्धि विवेक से कार्य करने वाले व्यक्ति हैं आप, इसमें किसी प्रकार का संदेह नहीं है।
फिर देखिए आपके स्ट्रांग स्ट्रांग मंगल, दोनों मंगल बहुत खतरनाक। हाँ, थोड़ा सा ना आपका लोअर मार्स थोड़ा सा मतलब मध्यम अवस्था में, इस केस में नॉर्मल कद काठी के और शारीरिक दृष्टिकोण में थोड़ी पतलेपन आ सकती है, थोड़े से आप पतले हो सकते हो, क्योंकि ये आपका जो लोअर मार्स है ये बहुत शानदार नहीं है। बाकी अपर मार्स काफ़ी अच्छा है, तो एनर्जी बहुत अच्छी रहती है आप में, किसी से भी आप एनर्जी से इंटरेक्ट करते हैं, साथ साथ आपके अंदर एक जो लॉन्ग लिव्ड की जो योग है ना ये बहुत शानदार है, लॉजिकल है, प्लॉटिंग से ज़मीन जायदाद से आपको अच्छा खासा धन लाभ आपके ज़िंदगी पर ज़रूर मिलेगा, जो कि आपके लिए मुझे बता रही है। स्ट्रांग मंगल। अभी आता हूँ अपर मार्स लोअर मार्स पर, और चंद्रमा भी अच्छी है। कुछ डिप्रेशन के योग थे जो कि अब तो खाली खाली से कम से हो रहे हैं, लेकिन कुछ अर्लियर आप डिप्रेशन में बहुत ज़्यादा रहे हो, और ये स्ट्रांग आपकी fateline एक से ज़्यादा बहुत बहुत शानदार है, बहुत शानदार। तो व्यक्ति को भाग्य का अच्छा साथ मिलता है। बचपन से ही पैसे की दिक्कत आपकी ज़िंदगी पर नहीं रही होगी। बाकी कुछ आपके लाइन्स हैं जो कि आपको यात्राएँ की तरफ प्रेरित कराती हैं, ये भी देखो यात्रा के लाइन्स है। और यहाँ पर से भी एक आपके स्टार सा बना हुआ है जो कि हम कह सकते हैं कि केतु पर्वत पर ही बना हुआ है। इस केस में व्यक्ति को आकस्मिक धन लाभ होता है। यहाँ से एक नॉर्मल फिशनुमा आकृति का फॉर्मेशन है, तो आकस्मिक धन लाभ की तरफ ही ये परिचय सी करा रही है। और बाकी आपकी कुछ ये सब जो है ना ये यात्रा के बेसिकली लाइन्स है ये वाले, ये तो आपकी fateline का ब्रांच है, मैं बताऊंगा। चंद्रमा अच्छी है तो पैसे की वो ज़िंदगी पर अच्छी बनी रहती है, पैसे के लिए ज़्यादा टेंशन नहीं होता। इंसान को जब भी रिक्वायरमेंट होती है पैसा ज़रूर से कमा लेता है, इसमें कोई डाउट नहीं है। तो स्ट्रांग चंद्रमा आपके हथेली पर मौजूद। अभी चलते हैं आपके हथेली पर कुछ और चंद्र पर इंडिकेशन है। यहाँ पर से एक बड़ा सा स्क्वायर सा बन रहा है, अगर ये बन जाता है तो बेनिफिट कराएगा, फिलहाल तो अब इसमें बहुत टाइम है। बाकी ये सब जो है ना ये बुद्ध रेखा के ब्रांच जो चंद्र पे गई है, तो लोगों से जुड़े हुए कार्य में आपको बेनिफिट, पानी से, दूध से, दही से जुड़े हुए कार्य में आपको बेनिफिट। और जीवन रेखा के साथ एक फिशनुमा आकृति का फॉर्मेशन है, व्यक्ति के आकस्मिक धन लाभ जरूर से होती है, साथ साथ जीवन रेखा के बल को भी इंक्रीज जरूर करता है। स्ट्रांग शुक्र है तो शादी के बाद की भाग्योदय, प्रारंभिक समय में कुछ स्ट्रेस था पारिवारिक और रिलेशंस को लेके, बाकी शुक्र बहुत अच्छा है तो पर्सनैलिटी वाइज आप बहुत अच्छे होते हैं। और सबसे बड़ी बात है ज़िंदगी बहुत मस्त बीतती है, लग्जरी के शौकीन व्यक्ति और ज़िंदगी आप अपनी लग्जरी में ही बिता लेते हैं। शुक्र बहुत अच्छा आपका, कुछ आपके स्क्वायर्स वगैरह बने थे और कुछ आपके जो है ना ये लग्जरी के लाइंस भी थे। तो मंगल आपका अच्छा है वैसे, लेकिन थोड़ा दबाव होने की वजह से शारीरिक दृष्टिकोण से थोड़े कमज़ोर से आप रहते हैं। बाकी कुछ मंगल पे यूनिक इंडिकेशंस बन रहे हैं, जो सा मैंने आपको पहले भी दिखाया था, अभी भी फिर से क्लियर इसको कर ही दूँ। यहाँ पर से जो एक आपकी स्क्वायर है और यहीं पर से जो आपके एक स्टार नुमा आकृति का भी जो फॉर्मेशन था ना, ये वाली मैं यहाँ पर से क्लियर करता हूँ। ये, ये वाली एक स्टार का जो फॉर्मेशन था ये भी बहुत अद्भुत है। और बाकी इसका, इस, आपके स्क्वायर भी बहुत अच्छा है और आपकी स्ट्रांग मंगल रेखा एक से ज़्यादा और इवन उससे भी ज़्यादा कुछ टेंशन्स के लाइन है, तो व्यक्ति थोड़ा चिंता और नेचर वाले होते हैं, चिंता स्वभाव के होते हैं। ये बेसिकली आपको 25 वर्ष तक थोड़ा डरपोक सी बना सकती है, उसके बाद तो अभिमति बन जाते हो। बाद बाकी मंगल रेखा बहुत अच्छी है, जीवन रेखा बहुत स्पष्ट है, इस केस में व्यक्ति का आयु दीर्घायु है। यहाँ पर से थोड़ा सा मंगल ना मुझे मध्यम स्तरीय लग रहा है, बहुत उच्च स्तरीय नहीं है। तो कभी कभार हिम्मत में कमी आ सकती है, एनर्जी में किसी प्रकार की कमी आ सकती है और थोड़ा स्वास्थ्य पर ध्यान देने की आवश्यकता है। फल फ्रूट का ज़्यादा आप सेवन करें ताकि आपके अंदर खून की हल्की भी कमी ना हो और आप स्वस्थ जीवन व्यतीत करो। ऐसे तो आप स्वस्थ ही रहोगे, लेकिन थोड़ा सा कमज़ोर यहाँ से दिखता है और थोड़ी लेटिगेटेड वाले प्रॉपर्टी भी इस केस में ज़रूर से समझ में आते हैं, क्योंकि कुछ मंगल रेखा थी, मंगल की थोड़ी दृष्टिकोण से थोड़ी गड़बड़ हो गई। प्रॉपर्टी तो बहुत होता है इस केस में, लेकिन थोड़ी लेटिगेटेड भी हो सकती है। तो किसी भी प्रकार का प्रॉपर्टी आप परचेज करो तो वहाँ पर थोड़ा सा केयर करके करो, ये ज़रूरी है आपके लिए। बाकी मंगल ठीक है, आपका स्टार और आपके स्क्वायर का प्रेडिक्शंस आपके ज़िंदगी पर तो आने ही वाला है, ये आपको प्रॉपर्टी के रिगार्डिंग सुख ज़रूर से देगा। इंडिपेंडेंसी चौदह पंद्रह वर्ष की आयु में आ गई, एक कुछ दिक्कतें आपकी इक्कीसवें वर्ष के राउंड से देखी, बाईसवें वर्ष से कमाई शुरू हो गई थी, फिर छब्बीसवें वर्ष में एक नॉमिनल दिक्कत थी, फिर आपके देखो तो थर्टी ईयर्स में एक बड़ी प्रगति का योग है, बड़ी प्रगति, फिर वहाँ से कंटिन्यू बनी हुई है, नॉर्मल नॉर्मल राहु लाइन है, इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। फिर हर साल दो साल में आपकी तरक्की बनी हुई है, एक आपके 45 ईयर्स में भी बड़ी तरक्की का योग है, वहाँ पर से एक नॉमिनल दिक्कत 44 ईयर्स में होगा, यहाँ पर से आप संभल लेना, बाकी मैं आपको उपाय दे दूंगा। उसके बाद से स्ट्रांग आपकी जीवन रेखा है, आपकी 54 में भी तरक्की है और आपकी 64 में भी है, 68 में भी है, 72 में भी है, उसका ज़िंदगी मस्त स्मूथ है, मतलब तरक्की कंटिन्यू है। थर्टी ईयर्स से आपका गोल्डन पीरियड शुरू होगा, इसके बाद से आप तरक्की बराबर करते रहोगे। लेकिन जैसा मैंने बताया कि थर्टी से थर्टी फोर के बीच में भाग्य रेखा का कम साथ है, यहाँ पर से आपको ये फील हो सकता है कि थोड़ा और डिजर्विंग मैं था, थोड़ा और मुझे मिलना चाहिए था, लेकिन आप चिंता मत करना, अपने ऊपर ट्रस्ट रखना, क्योंकि प्रोग्रेस लाइन अच्छी बनी हुई है, अच्छा अर्न कर लोगे। और जिस बात का मैंने आपको कहा है केयर करने के लिए कि जल्दीबाजी में निर्णय मत लेना, लोगों पर फालतू में ट्रस्ट मत करना, ये मत करना। बाकी हर साल दो साल में आपकी तरक्की है, आपका ज़िंदगी बहुत तरक्की में ही निकल रहा है और थर्टी सिक्स के बाद अच्छी हाइट आपको देखने को मिलेगी, आपकी प्रोग्रेस लाइन भी अच्छी है। तो ये आपके जीवन रेखा के विषय में कुछ प्रेडिक्शंस थे। बाकी माइंड रेखा आपकी दो ब्रांचेस खुली, अभी तो आपकी तीस वर्षों के बाद दबाव खत्म हो जाएगी, बाकी उसके बाद तो माइंड रेखा स्मूथ चलेगी, माइंड रेखा अच्छी ही है, लेकिन थोड़ा सा ना कम पैनिक होना, ज़्यादा सोचने वाली नेचर आपकी है, ज़्यादा ओवर थिंकर इमोशनल भी साथ साथ है, इसको आप बहुत ही आराम से क्लियर कर सकते हैं, ख़त्म कर सकते हैं, चीज़ों को एकदम बहुत ही आराम से फेंक सकते हैं अपने ज़िंदगी से निकाल के। बस इतना ही आपको करना है कि चीज़ों को सहजता से लेना है, गुस्सा नहीं करना, इरिटेशन नहीं करना है, साथ-साथ एकदम कोशिश करना अपने आप को शांत रखने का। अगर आप ज़्यादा सोच रहे हो तो जिस काम में मन लगता है वो काम करो। बाकी ये हार्ट लाइन का जो इमोशनल नेचर है ये आपको लाइफ टाइम ही झेलना है, ये तो कंफर्म है। ऐसे व्यक्ति इमोशनल होते हैं जिससे अटैच्ड करते हैं उसके लिए अपना जान लुटा देते हैं, मतलब ज़िंदगी कुर्बान आपके नाम, ऐसे वाले कंडीशंस हैं। लेकिन थोड़ा सा ना अपने जो आपके नेचर है उस पर थोड़ा विराम लगाओ आप और कोशिश करो कि मतलब मैं थोड़ा सा लॉजिकल हो जाऊँ, जिस जो जितना डिज़र्व करता है उसको उतना ही दो।
बाकी तो अच्छी है आपकी माइंड रेखा, हार्ट लाइन, कोई दिक्कत नहीं है, इंसान कहीं ना कहीं सर्वाइव ज़रूर से कर लेते हैं। और स्ट्रांग fateline आपकी हथेली पर, और यहाँ से भी देखो एक भाग्य रेखा का ब्रांच ये भी, और यहाँ से भी एक कवर अप की है। तो मूलतः चौंतीस के बाद ज़िंदगी बहुत अच्छी हो जाएगी, थोड़ा तीन चार साल का थोड़ा डाउनफॉल सा आ सकता है। डाउनफॉल किस सेंस में, थोड़ी कमाई को लेके, बाकी प्रोग्रेस लाइन आपकी कंटिन्यू बेसिस पर है, बिना किसी राहु लाइन के। ये सब कोई राहु लाइन नहीं है, फालतू में इसके निर्णय को लेकर टेंशन मत नहीं लेने का, एकदम टेंशन नहीं लेने का। और ये जो लाइन्स है ना, ये भी कहीं ना कहीं आपके जीवन रेखा को सपोर्ट सी ही कर रही है, ये भी आपकी अचीवमेंट को ही दर्शाती है। ये जो लाइन्स होती है आपके जीवन रेखा पर, ये वाली, ये भी कहीं ना कहीं आपकी अचीवमेंट को ही दर्शाती है, तो इसको भी लेके ज़्यादा मगजमारी नहीं करने का, ज़्यादा टेंशन नहीं लेने का। बाकी आपकी स्ट्रांग प्रगति के योग्य प्रगति तो होगा, लेकिन थोड़ा मैं आपको अवेयर कर रहा हूँ, थोड़ा अपने ऊपर कंट्रोल रखना। तीस से चौंतीस वर्षों के बीच में थोड़ी डिटोरिएशन, थोड़ी कमाई में कमी सी आ सकती है, वो बहुत नॉर्मल होगा, वो बहुत नॉर्मल होगा, आपको पता भी नहीं चलेगा, इसलिए प्रेशर मत लेना। तो ये इनके कुछ और छत्तीस के बाद से भाग्य रेखा आपकी ठीक ठाक से दिख रही है, फिर कंटिन्यू बेसिस पर साथ है। बाकी आपके विदेशी धरती से धन लाभ के योग भी हैं, यात्रा भी बहुत अच्छी अच्छी बड़ी बड़ी यात्रा की तरफ से ये परिचय करा रही है। और स्ट्रांग सूर्य रेखा भी आपकी बन रही है, एक से ज़्यादा ही सूर्य रेखा बन रही है, तो व्यक्ति पैसा जरूर कमाते हो। अब यहाँ पर से कुछ लोग बोल सकते हैं गुरुजी तब तो इनकी पैसे कमाई खत्म हो जाएगी, या मन में ये भी सोच सकते हैं, लेकिन ऐसा कुछ भी मत सोचो, आपकी कमाई खत्म नहीं होगी क्योंकि आपकी प्रोग्रेस लाइन है। मैं आपके भाग्य रेखा के हिसाब से कह रहा हूँ कि मान लो अभी आप एक लाख कमा रहे हो तो दस हज़ार का आपको पता चल सकता है कि दस हज़ार मुझे कम हो गया, लेकिन आप धीरे-धीरे आगे ही बढ़ोगे, आप धीरे-धीरे कमाई के मार्ग पे आगे ही चलोगे, क्योंकि इसको कवर अप करने के लिए एक और fateline सी आपके हथेली पर ज़रूर से मौजूद है। तो वो दस बीस हज़ार का आपको एक नुकसान लग सकता है या फिर थोड़ी कमाई में कमी हो सकती है। इसलिए मैं बोल रहा हूँ पैनिक मत होना, ज़िंदगी का तीन चार साल ख़राब हो गए उसको ख़राब नहीं कहते। और फिर देखिए इनके हथेली पर स्ट्रांग आपकी मल्टीपल प्रॉपर्टी का योग है। छत्तीस के बाद तो बहुत पैसे कमाने वाले हो आप, और बयालीस के बाद तो बहुत अच्छे चांसेस है कि दो तीन घर बनाओ, ऐसे छत्तीस के बाद से ही चांसेस से बन रहे हैं। बाकी कुछ आपके ट्रायंगल नुमा आकृति आपके हार्ट लाइन पर है, जीवन माइंड रेखा पर तो नहीं मुझे दिखी, यहाँ पर से एक दिखी, तो कहीं ना कहीं ये आपकी निगेटिविटी को दूर कर रही है। छत्तीस के बाद दो दो तीन तीन अमाउंट में भाग्य रेखा आपकी है, और आपकी स्ट्रांग आपकी मरकरी लाइन जो कि बहुत शानदार है, तो यहाँ से बिजनेस में तरक्की को इंडिकेट करती है। व्यक्ति व्यापार में जरूर से आगे बढ़ते हैं, पैसा ज़रूर से अपनी ज़िंदगी पर कमाते हैं, तो व्यापार करते रहो, मस्त करते रहो। यहाँ से भी एक मनी ट्रायंगल सी मुझे लग रही है, बनाई है नॉमिनल केस में, तो पैसे तो ज़रूर आएंगे। खर्च के पैमाने ज़्यादा है ना, कुछ भी एक्यूरेट मनी ट्रायंगल आपका नहीं बन पाया ना, तो पैसे तो ऐसे व्यक्ति बहुत कमाते हैं लेकिन खर्च उससे ज़्यादा कर देते हैं, तो खर्च पर नियंत्रण रखना। बाकी भाग्य के धनी हो, स्ट्रांग बैकग्राउंड है, दिमाग तेज है, यहाँ से भी एक रेक्टेंगल सा बन रहा है, तो प्रॉपर्टी वगैरह बनाओगे, पैसे जरूर से कमाओगे। जिस बात का मैंने आपको दिया है कहा है ख्याल रखने के लिए, बस उसका रख लेना, कोई टेंशन नहीं आपको ज़िंदगी पर। तो ये था इनके तले का पूर्णतः विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया, लाइक कर दे, कमेंट कर दे, शेयर कर दे, सब्सक्राइब कर दे। अगर आप पर्सनली मेरा हस्तरेखा दिखा के सही जानकारी पाना चाहते हैं, हमारा watsap number description में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।